नमस्कार आप सभी का बहुत स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल हिमान्चु बाश्पिय ऑफीशल पर और आज हमारे साथ एक बहुत खास महमान है हमारे साथ है यतींद्र मिश्र संगीत के जाने माने अध्येता लेखक कई कितावे उनकी जो हैं बहुत मशूर हैं लता सु यतींद्र जी से बात करेंगे सुरों के बाश्चा मुहम्मद रफी सहाब के बारे में क्योंके 31 जुलाई को उनकी पुन्यतिती होती है तो यतींद्र जी आपका बहुत स्वागत है इस बाचीत में और शुक्रिया कि आपने ये वक्त निकाला और रफी साहब पर बात करने बहुत धन्यवाद इमाइशू आपका कि आपने अपने चैनल पर मुझे बुलाया और वाकरी पिछले कई महीनों से आप लगातार मुझे कह रहे थे कि विफी साहब पर बात करनी है तो मुझे लगता था कि मैं लगातार लटा जी पर बोलता रहता हूं और आज ये मुका म मिला कि आज उनकी पुनितिती पर हम लगाता कि मुझे सब में ये चीज बड़ी रोमांचित करती थी कि आपको लता मंगेशकर पर बहुत लोगों ने सुना है बेगमकतरा पर पर आप बहुत अच्छा बोलते हैं गुलजार साब पर भी आप काम कर रहे हैं मुझे हमेशा स क्यों उस बातचीत से लुफलू उससे बाखी लोग भी उसका उससे फैंद हासिल करें तो मुझे लगा कि आज रफी साब पर ये बातचीत करनी चाहिए मुझे जो चीज आपसे आप से पूछ कूछ जो मैं आपसे सुनना चाहता हूँ जाहिए सी बात हे है इस विशे में मेरा भी एक मत है लेकिन आपसे सुनना चाहता हूँ कि महमद रफी साहब का इंधूस्तानी फिल्म संगीत ने मॉलिक योगदान क्या है इतना बड़ा करियर उनका है, 35 साल का, इतने सारे गाली है, उनका जो योगदान है, उसे आप किस तरह से दिखते हैं? अए बहुत सुन्दर सवाल है, और मुझे लगता है कि सवाल में ही जवाब के बीज छुपे हुएं, जब आप मौलिक योगदाने के क्विशिशन लगाते हैं, योगदान के पहले, तो सबसे पहले तो यह देखना आप चाहिए हैं कि फिल्म संगीत में जो आवाजें हैं, ज उस समय के जो socio-political changes हैं, जो समय के cultural changes हैं, उस पर निगाह रखनी चाहिए, और मुझे लगता है कि लताजी, मुकेश और नफी साथ, ये तीन ऐसे लोग हैं, जो उसी समय उसी दौर की उपज हैं, और दो बड़ी घटनाएं घट रही हैं देश में, सेगल साहब की मृत्य हो तो आप ये देखें कि दो बड़ी स्थापित आवाज हैं, महिलाओं में नूर जहां की और पुरुशों में केल सहेगल की, जो आज भी अपने अपिटोंग पे खड़े हैं, और जिनको एक टेक्सबुक की तरह मुकेश साहब भी मानते हैं, लताजी भी मानती, रफी साहब जो समय दा रहे हैं, तो सी रामचंदर गार हैं, बहुत लब दोवेट गार हैं, जो समय दा रहे हैं, बहुत सारे अक्टर्स हैं, इनकी आवाज हैं, आप क्योर सुनाई पढ़ेंगी फिल्मों में, लेकिन रफी साहब एक मौली का आवाज की तरह मुकेश जी उबरते हैं, और नौशाद का एक उनकी तरह मिलता है, तो सारे आपको फिल्म के दिस्कोग्राफिक दिनाने के ज़रूरत नहीं हैं, मेला, बाबुल, दीदार्द, और समय अंदाज जैसी फिल्में, लेकिन जो एक सबसे बड़ी पहचान जो पहली शनाग्त हैं, वो जो मुझे लगता ह परसतल हो जो सहीद पिक्चर से वर्ति है जब वतन की रह पे वतन के नदे हो जो एक लिए अर खानमस्ताना रर रफीशाग और दिलिप कुमार कि जिस दिस विल्म में एंट्री हो जिस प्धान रृट है तो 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 एक बिगाई पड़ता है वेक बेंच्मार्क है फ पर जाके बाद में दुलारी का एक गाना आता है, सुहानी राद ढ़ल चुकी ना जाने तुम खबाओ ये सब जब हो रहा होता है कि 48 में मात्मानादी की मत्यों होती है और उसी वर्ष हुसलाल भगत्राम था मुजिक, राजेंदर कृष्ण का रचा हुआ गीत और दो एई-पी रिकॉर्ड जागी होते हैं पापु की अमर कहानी में चार पार्ट में अभी साहब आते हैं जिसके लिए बाद में नेरुजी उनको रजत पदक भी देते हैं तो कर सकता है फयास खां साहब प्रिकपती रागव राजयराम गार है गांधी जी का क्रिमेशन का फंक्शन हो रहा है पद्द वो प्रॉसस चल रहा है और वो रहे हैं रफी इस तरह से अकीदत पेश करते हैं तो अगर आप शहीत से जोने अगर आप इस रेकॉर्ड से जोने ज एक तरफ शंकर जैकेशन, मुकेश और राजकपूर है और एक तरफ नौशाद, शकिल बदायूनी और दिलिपकुमार है और ये कंट्रास भी होता है जितने भी ट्रेजडी किंग की खाक्याती मिलती है रफिय उनको दिलिपकु साहब को उस सब रफिय के खाते से होके गुज तरफ राकी बात करेंगे तो शंकर जैकिशन और राफिसाब करेंगे इसे मॉलिकता है ये लोग लेक आते हैं और जहां तक मुझे जानकारी है जितना मैंनिलता जी सु जाना और राफिसाब शास्तिय संगीश सीखे हुए वग काईदा तालीम ली थी तकी रागदाली का ज जो गले को दिखाना है, दो बड़े गायक, मनडे और रफीजा, जो शास्त्री उता से पगे हुए है, वो दावा नहीं करते हैं कि मैं बहुत बड़ा शास्त्री गायक हूँ, या मुझसे शास्त्री राग हाल होते हैं, लेकिन आप सिर्फ बैजु बावरा के दो गाने ले ल वो मिल जाएगा, मालकॉंस मिल जाएगा, ये इस सलाहियत, लता जी तो इकुल डेक्लियर करती हैं कि वो अमानत खान देवास वाले और अमान अली खान बिवादार वाले से सिख कराती है, रफीज सहाब के बारे में इस तरह की चीज़ें कम मिलती है, वो एक इंट्व्यू यहां से निकलते हैं, आपके सहल लखना उसे जो आप भारखंडे टीम उनवसिटी है, तो कुछ वो प्रभाव कुछ यहां की जो गजल का प्रभाव है, चुकि शुरुआ की जो बनक है रफी की वो नौशाद और शकिल बदायूनी की जोड़ी के साथ बहुत आगे बढ़ हैं, एक आदी शतावदी से ज्यादा का समय हम देखाएं हैं, तो आप यह देखिए, अब तो 75 साल पूरे जो रहे हैं, तो इस 75 साल में लता रफी मुकेश आशा, हेमन्त कुमार मननडे बीता दत, यह सबतर्शी जैसा बंडल बंकियों से पूरा हो जाता है, हाला की एक लेकिन लता रफी लता मुकेश यह जो एक कॉंबिनेशन है वड़ा लीथल कॉंबिनेशन है और बाद लिके दोर तक रफी साब तो गए चले गए वो जगता है कि दसाल और रुखते जब मॉडरन टेक्निक का जमान आया जब मुल्टिट्रैक टेक्निक में रिकोड़ि उस में देञों कि मुकेश ओर ईहले वालन Harmon Heald मुझे लूट्ण आया है जो बादाते कि लगता है जो क simplemente मोलिक्ता ही है तो कि आप आलग सेत्क्त करके जिस गायक के पास यह चीज़ कोई ऐसी है कि जो दूसरे के पास निए सब तैारी करने हैं और जो सबसे भात्वपूर बात है पिछली शताब्दी की कि लता जी का तो एक पूरा मुकाम है कि जो अकेले गा रही है और बाद में आशा जी और गीता दतिका चार पांच कुरुश गा रहे थे और सब बहुत बढ़े गाये थे मुकेश मन्ना, डे, किशोर कुमार, हेमंध कुमार इतने तो नाम आप लेंगे ही लेंगे लेकिन मुझे परसनली लगता है कि रफी सहाब सबसे ज़्यादा पॉपुलर थे रफी सहाब ने सबसे सब तरीकों के सबसे ज़्यादा विधाओं के सबसे धेर जॉनर्स दिखाने कि रफी सहाब मुझे लगता है कि कुछ उनका अपना विक्तितु का भी मांगा रहा है सबके साथ दोस्ती सबके साथ उपने बैटने की बार क्योंकि लगजा जी कहती है कि देवता की तरह थे बहुत ही संजन आते थे सवाजुका के चुचा प्रेक्टिस के गाना गाके चल जो है उसमें गार हैं फेशिल जेस्चर नहीं बदलते मेरे मित्र हैं आपके भी पर्चे थे उन्होंस खान भाई उन्होंने एक दिन पॉइंट और कि आप देखो कि जो मुद्रा दोश होता है किसी भी तरीके के गाना उसमें तान लेना मुर्की लगाना या गले की इसा कहा जाता है कि नूर जहां ने उनसे कहा था कि रफी चेहरा बना के मूँ टेड़ा मेरा करके मपड़ाना तो उसी इसका उन्हें तो नहीं उसकी प्रियाज किया और जैसे लता जी की आवास सुनिए थोड़ा सा मुख खुलेगा और वो तरसम तक पर आवाज चली यह मुझे लगता है कि लोंगों वर्दान है इन बड़े गाईकों को माइक्रोफोन पे आपकी आवाज किस तरीके से ट्रांस्मिट होती है प्रक्षेपन कैसा है आवाज का थो कैसा है बहुतों की आवाज अच्छी होती है कमी लोग होते हैं कि माईक पे आवाज बहुत ग बड़ सेंदें घःते होंगे कि हाम तौर पर अगर कोई कागस से पढ़कर गा रहा है जा पढ़ भी रहा है तो अटेंशन प्लान्स बड़ता थोunter के पर पर असड़ ओक्डूब में आस पर सथा पसर पढ जाता है लेकिन रफि साब के साथ ये एक बात आथ हम्ने बेखी कि वो कागज लेकर गातने हैं और उसके बावजूद इनका जो इमोशन है जो फीलिंग है जो शिद्दत है उस पर कोई फार्प नहीं पड़ता तो यह मेरे नजदीक बहुत एक खास ने उसके पीछ एक रिजन है जो मैं समझता हूँ कि मैंने कहीं डिली साथ के बारे में भी सुना है कि वो अपने सीन अपने हां से ड्यालो गिपते थे अपने हिसाफ पुत्णोट बनाते थे उसमें कामा फुल लो शौप लगाते थे तो किसी नहीं से पूछा कि आपको तो सीन लिख के मिल दए तो आप इसमें इतना ही महनत क् वोजी एता हमेञे लिक जिखें कि कुछ प्रेखने वाले कहती है े जिखें है कि अपने नोट से लिखें चल जा ख़ूह आपके दो यह कुछ ब tentangना है एको लंबागर लगतायू तो प PROFIT इनि निगतायց रहे जाए लेस् तो लमड़ राता लुट हे लात आहे लिगताया लाताजी हमे庭 निखती है अपने लिखाने केन अपने नोड़сят से क्या आते हैं है मुहमध रफी पे हम बात कर रहे हैं 50 60 के दशककी तो यह जानी कि बहुत रियाद होता था वह बहुत खारी प्रैक्टिस होती थी एक अप्टे प्रैक्टिस के बाद म्यूजिक डिरेक्टर होगा तो कि अब टेंग होगा आज का जमाना नहीं था कि तबला वाले को टाइम नाने गिटार वाले को time नहीं है और प्याने वालोग time को Sam ने अपना-पना LooT बजाया और फूरा orchestration हो रहा है, पूरी प्रक्टिस हो रहे ही तीन निन तक हो रहे है वह बात जब उभर के आ गई नौशाद को, वह बात जब उभर के आ गई रोशन को, तब रिपार्ट होता है, तो इतनी परफेक्शन, इतने परफेक्ट धंग से माजना, और उसके बाद उसका थ्रो करना, तो मुझे लगता है कि ये पुरानी तालीम का भी असर है, और उस द हैं, एक तरफ आपके खयाम हैं, चेदेव हैं, आपके ये आ जाते हैं, बात में कल्यान जी आनन जी आ जाते हैं, कोई बचकुला मुहमद है, कोई बचा है, और जो दूसरे पाए के लोग हैं, इनको कम गाने मिले, जैसे लक्षी राम तमर हैं, अभिनाश व्यास हैं, और आपके वो हैं, इकबाल कुरेशी हैं, इस परस्पेक्टिव में भी इन लगों को देखा जाता हैं, जो इस सवाल को पहले सवाल को अगर हम और गहराई में जाकर देखें, तो एक संगीत के अध्यता के तोर पर, रफी में, रफी की गाईकी में खास तोर पर, आपको क्या इसी बात दिखती है, जो आपको लगता है, ये सिर्फ रफी के पास ये कमाल था, ये सिर्फ ये हुनर जो था ये रफी का था गाईकी में, रफी साब के साथ सबसे इंपोर्टेंट बात ये हैं, बहुत सारी विधाओं में जाते हैं, आप उसे भजन गमाएं, नाठ इसे वो एक सिगनेचर है, वो इस तरह का मटीरियल में है कि उनके साथ वो लोग एक्सपरिमेंट कर सकते हैं, वो खेल सकते हैं, मैं कुछ दानों को दानों से आपको बताओं को, जैसे आप उनको दिली कुमार के लिए गाते हुए सुनें, कोई सागर दिल को बहलाता लिए और जब आप उनको देवानन के लिए सुनिये साथ ना कोई मनजल दिया है, है ना कोई मैहति तो दबता है कि दिवानन के लिए गा रहे हैं और उसी समय जब वो श्हमि कर लिए गा रहे हैं, दिल के जरोके में तुछ को विठा कर या चाहे कोए मुझे जंडली करें तो तो जानते होंगे हमारे संगीत के प्रेवी लोग जानते होंगे जो रफी के बहुत कदर्दान है उन्होंने हर विजडरेक्टर के साथ एक्सपरिमेंट किया है सज्जाद हुसाइन का फिल्म है रुस्तम सोराग उसमें गाना है फिर तुम्हारी याद आई एसनम एसनम हम ना भूलेंगे तुम्हें अल्ला कर सम अल्ला कर सम। एलेबिक मुजिक पर गाना बढ़ता है थारी-ती मिनिट के गाना है रफी सहाब है और मन नडए है और जो जुगलवंदी है और जिस तरीके के लोग पेश से उठटा हुआ गाना है आप बिलकुल मैसमरा ह आप जब जैदेओं के पास आते हैं कभी खुद पर कभी हालात पर रोना आया या में जिन्दगी का साथ निभाता चला गया तो आप में लुगता है कि यह क्या कर रहे हैं एस्टी बर्मन के पास चले आई तो क्या से क्या हो गया बेवफा तेरे प्यार में और आसमा पर हो जो एक बहुत सुंदर गाना है कि अपनी तो हर आँ ही तूफान है क्या करें उपर वाला है पहचान है तो अब आप सूचिए कि क्या कुष्प काम कर रहे हैं शंकर जैकिशा जो हैवी और्केस्ट्रेशन के लिए मश्रूर है जिनकी हाँ सौ प्यानों और फॉर गिटार वाला ऑर्केस्ट्रा है 100 पीस और्केस्ट्रेशन है जो एक बिल्कुल लिजेंडरी किसम से मिस्ट बनाते थे कि उद्वाने में लोग ड़ते थे तो उसे महगा आपके पास था लेकिन जब वो दिलिक मंदिर में गाने याद ना जाये बीते दिनों की तो वो जो है पताब जो एक टोन है जो टोनल क्वालिटी जो मेटलिक वायस है और रामदारी जो है किरवानी का हो गाना है लेकिन आपको लगता है कि आप ठहर के सुन रहे है और मुझे तो खुद जिसमें अमर का वो जो गाना है इनसाफ का मुझे रहे है ये भगवान का दर है मैं जब वो गाना सुनता हूं तो भावख हो जाती है मुझे लगता है कि रफीज साहब क्या करना है अच्छा नौशार साब की स्टाइल देखिए इसलाम से आते हैं उनकी अपनी तर्वियत वैसी है एक लटा मंगेशकर को वो उनके जीवन के सरुषेश तीन नात देते हैं गाने के लिए वो नात कौन सी है बेकस्पे करम कीजिए सरकारे मदीना मुक्लियाजब दिल की कष्टी भवर में आई है पालकी और मेरा बिछड़ा यार मिला दे सदका रसूल का सोही महिव ट्रॉड लटा जी गा रही है एक महराष्ट रखाल इस्तरी पर्फरेक्ट नोट पर नात गैरी है नशासात स when मौमधदकी को करने है पर्फरेक्ट नोट पर भजуль है रहे है वो क्या गा रहे है मंत अर्पत रर्शन पु viral की बहुत है और इबादत दिखाई देती है मुझे जो रफी सहाब के कराने में मतलब मैं पूरे चमा और उसके साथ कहना चाहूंगा लता जी फ्लावलेस गाती है है हर जब लता मंगेशकर के साथ किसी कट बेंट अधा लगता है लता जी वो गए और पिछे पिछे आजा है सिंगर जो उनका सहगाया जो करफी सहाब सामने होता है तो लगता है दोनों एक पेड़स्टल पर खड़े होकर कि अपना बेस्त दे र पूछी लेता हूं पिदिवत की लटा और रफी के जो जुगलबंदी है वो अपने आपने चीज है वो करिश्ट आपने बहुत काम किया लटा उनलेश्पर में अपनी मशूर किताब है लटा सुर्दा था मुझे जरा उस जुगलबंदी के बारे में वदाई है कि जिसे मुझे जो आपने बात ही कि ऐसा लगता है दो सर्वशेष्ट लूग जो है को एक साथ मतल मैं हैरान परेशान हो जाता हूं मैं यह कोशिश करता हूं मैं मेरी कोई हैसित नहीं है व्या मैं कोई मुझे विजिक तरक देखता हूं उसको बरबर सुनने कोशिश करता हूं तो तो अब लगता है कि दुबारा से बीजिटल उस पर जाते तो लग खौपड़ी कि खिलने लगती है यह लगता है कि अजब सा करिश्मा हो रहा और सबसे सबसे क्लासिक बात यह है जो मुझे लगता है कलाकार के कि तुमने जितना सब गाना बनाया है यह यह मुझे देदो मेरे सारी कंपोजिशन देदो तो कभी किसी के लिए करने का मन होता है पहीया सारा दिवान लुटा दो तुम अपनी कि यह लगता है कि यह लगता ही नहीं है कि कौन कहां पर भारी पड़ रहा है इसका सबसे अच्छा जो उधारण है वो उनके टेंडम सॉंग से फिल्मों में जो एक ही गानी को दो अलग अलग पार्शुगाइड दाइकाएं काते हैं आप लब इन टोक्यो में मेरे शाहे ले लिजे आप बोले लिजे गर तुम भुला न दोगे आप परदेशियों से नाखियां मिलाना ले लिजे कोई कमजोर पड़ता ही नहीं आप कही नहीं यह तो हो सकता है कि आप किसी के फैन है तो आप जालतर लोग यह कह सकते हैं कि हमें रफीज वर्जन पसंदने में क्यामत है और शुरुवाती दौर के जुगाने है मन की बीन मतवारी बाजे शबाब का गाना है कुहु कुहु बोले कोईलिया सुड़ सुन्दरी का रागमाला बेस गाना है जूले में पहुन के आई बहार बैजु बावरा तु गंगा की मौज में यमना का धारा कोहिनूर दो सितारों का जमी पर है मिला नाद की राट एक पुरानी फिल्म है दुगुंडे उसका गाना है भीगी पलके उठा मेरी जांगम ना कर दिन जवानी की यूहीं बदल जाएंगे क्या शानदार गाया क्या ठहराओ के साथ गाया है मारू बिहार पर गाना सुन लीजे तुम और नाद कि ऊवर नोगदा से साथ राट पर प्रसा कर दो कि यूहीं नादा नादा जाता है मतलब ब्ल्कुल बाद में जब सरगं के गाने का रहें है जब बाद में असी के दशक के दौर की जाएंगे तो बिल्गता है कि लड़ा रफीक कहा गामत कर रहे है और एक चीज सबसे बड़ा उधारन मेरे सपनों कि नानी कि शुर कुमार गा रहे हैं और हो गा रहे हैं और नहीं यह सबसे इंपोर्टेट गाना जाए वरा काज़ था यह मन मेरा एक शुर लतागार लेकिन अजी बर्मन को बिना रफी साहब की महाजूद्गी के पेट नहीं भरता और बा खिल रहे हैं तो अगर रफी साहब थोड़े भी कमजोर पड़े होते तो अराधना में क्यों होते भाई किशुर कुमार के वह एक केमेस्टी बन जाती और वह काम हो जाता और इन सबसे निकल के जाईए जब आप उपी नहीर के हाँ जाईए बुले सबसे सुनर सबसे आज भी सुन मेरे फासानी पेना जाने बड़ी शुक्रिया बड़ी मेरी महर्मानी मेरी जिंदगी में हुजूर आप आए फिर उसके बाद ये रात फिर ना आएगी का एक गाना है फिर में लोगे कभी इस बात का वादा करना तो अब आप ही बताईए कि कहां कम जोड़ प एक दम आमने सामने लेकिन ये दोनों डुएट गाते वग इतने ज्यादा करेक्टर में होते हैं कि वो मिलकर जादू जगाते हैं याने जब दो गाईक दो बेस्ट सिंगर्स जब मिलते हैं और वो कॉंप्लिमेंट करते हैं दूसरे को उप्लिमेंट हो भरता है आप देख आप लादा तो ने आप आप जिल तुमबीन कहीं लगता हैं क्या सुन्दर गाना एंगा एव जब एग बहुत कि अबहुत आदा हैं या जब बहुत आदा है लुप अगा लगए जब रगए लाल रंग जादा है आप उन्या लुझा जब रख लादा है टो मिलते तरा सेमसंट एक बात है केहने की आखों से कहने दो बढ़ जाएगी बताभी रहने हैं आप सुनिए चितरगुप्त का मेज़िक फिर आप वहां चले जाईए आरती फिल्म में चले जाई रॉक्षन साहब का मिझिक और क्या सुंदर लब्डुवेट है अब बार बार तुह है का सम अभी तक के इतिहास में फिल्म के सबसे ज़्यादा डुएट इन दोनों की जोड़ी के नाम है तो इतने सारे गाने जो डुएट का पर्याय है उस दौर लेकर यह वी होता है कि कुछ तकलीफों का कुछ विवादों का इक सुफल यह भी होता है कि कुछ वर्ष के लिए क्यों फिल्म के शन्ना तो नहीं कहेंगे लेकिन चुछ गाने और और हो जाते हैं इसमें शुमन चल्यानपूर के साथ जोड़ी बन जाती है मैं आशा जी के साथ जोड़ी बज जाती है शृबूर का ग्र्बतों के पेड़ों पर शाम का बसे रा है चमपयय उजाला है सुरमी अन हेला दग्ता नहीं कि हिंदी फिल्म हिस्ट्री में ऐसा व्लब डूएट बना होगा गयर हो अधित व तुम हो मेरा सहारा मैं निध्धामा है दामन तुम्हारा और लता-सुर वो गार ही है उनके साथ सोजा निंदिया की बेला है आजा पंची अकेला है 9211 तो यह सब भी कुछ खेल हुए अभी नजाओ छोड़ कर दिल अभी भरा नहीं अब लता जी नाराज है तो भाई नहीं गा रही है वो अल्ला तेरो नाम गा नहीं है लेकर तो फिर आशा जी को करामे जाता कभी यह वी यह भी यह इंपोथेटिकल है यह सोचने का मन होता है जब ही नजाओ छोड़ को लगा जी किसी गाने में रफी साब चाहिशोर कुमार होते तो क्या होता है तो यह एसी चीजह है और एक चीज और है कि आप लटा जी और रफी साब जोंब भार बार पर रागदारी के बाद करते हो, आप रागदारी के तयारी देखिए, आप शुरुवाती खात करके इनी के दौर कगाने से तुनिये, जो नोशास साब पनाते हैं, कैसे खुबसूर्ती से लोग फ्लाउलेस धंग से राग मर देते हैं, तो गंगा की मौज में गा रहे हैं, य रफी के आवाज हो, एक जो क्रूटेगनिस्ट की हिरोइक वाइस हो, अगर हीरो आया, तो हीरो की वोइस जैसी हो नहीं साहिए, या हिरोइन के गेस में लतानूगेश करकी, तो आप देखें, मैं उधारान से बताता हूं, ना तो कारवां की तलाश है, जो गाना है, बरसात की रात का, कई गायकों ने गाया मना डेवी है, इस दी बात इस जो और फीमेल सिंगर्स में भी, लेकिन जब वो रफी की आवाज भरती है, काफी बाद में रफी के एंट्री होती है, लेकिन जब होती है आखरी इससे में, वहाँ सुंदर लगों को, क्योंकि ये बात में हो हो गए कि शुक्मा, तो उस फिल्म में, एक तो रवेल ने ये मतलब, मतलब ये थी की रवेल ने बनाई ही सोचके थी कि रफी ही गाने गाएंगे सभी, तो रशी कपूर ने उस गिसा भी सुनाया, तो खेर वो उसके गाने आप सिब सुनेंगे, तो आपको लगेगा कि जैस सफाइब कर रहा हैं, ये घूझ रहे हैं, तो उसका जो गाना है, जो मज़ार पर दरगा पर होता है, और उस में दो अवाल गा रह रहे हैं, अजीज नाजा और शंकर शंभू गा रहे हैं, प्रॉफेशनल का वाल है, इनका नो चान है कावाली गाना, लेकिन जब रफी वोर तेरे मायूस तेरे दर से सावाली नगया, वो लगता है कि स्थीरो नगया आप यह देखिए उसी दौर में, वो जो बिल्कुल उनके मृत्यू के बज दो-चार साल पूरु का मामला है अमरकबर अंथन, पर्दा है पर्दा, शिर्डी वाले साई बाबा, क्या कुछ बढ़न से कर रहे हैं रफीस साहब का सबसे एक्सपरिमेंटल सॉंग मैं वो मांटा हूं, हस्ते जखन का, तुम जो मिल बाए रहे हैं तो अब आप देखिए और मदन मोहन की संगीत में जो मेरा साया में गाते हैं आपके पहलू में आके हो दिये, दास्ताने गम सुना के लोगे तो यह लगता है कि वाकई है कोई दास्ता सुना रहा है, साथी ना कोई मंजिल मैंने उसका जगर किया एक गाना है कला पानी का हम बेखोदी में तुमको बगारे चलेगा तो अब वो कहां जा के खत्म हो रहा है तुम चली जाओगी परचाईयां रह जाएंगी खयाम साहब के साथ मिनिमल टोन का गाना है क्या सुन्दर म्यूजिक है और वो सुन्दर जागे दिल दिवाना आप सुमीजे उचे लोग का चित्रगुद का म्यूजिक है और कुछ देर तैर अखरिक अखरिक है क्रिस्टल क्लियर वोइस उसमें रफी किया बिल्कुल मिनिमल म्यूजिक है और लेला मुझनु का वो गाना भीया याद करिए याद करिए याद दावाज दुनिया भर से मनवा जो सांस का खेल उसमें कि और जो बीट्स पे गाया है और सबसे इंपॉर्टेंट के है कि वह बहुत मशूर बिनाका में बजा इस रेश्वी पाजेव की जन्दकार के सथके मुझे बहुत पसंदे रहे बहुत बहुत माज़दार लगा था एक शोला उसने यार के सथके तो जो वादा किया जो बार तुझ में है आज भी उसमें आसुम आ जाते है आप को सुनते हैं तो यह सब जो एक इंपॉर्टेंट बात है एक बहुत इंपॉर्टेंट डो गाने इस लिहार से इक गाना है चलो दिलदार चलो चांद के पार चू रहे हम है तयार चलो बहुत मौ पूरा गातिों है और फेर दिलिड़र चलोSi चलोसा थे अप लेकलाईड चलोसार चलोसारी थेग अझाल लगता आहें लेकन सिर्पत भराव का घाना है लुजब से थैंसे प्रेसाल उख दम प्यार्नित मॉसं मेंrifल प्यार गाता है सब अ क्घर कि आवाज में एकदम तवज्जग हीच लिया है वो बेंचमार्क है जो आप भी सवाल से दोचार होते होंगे यह जो फैन्स होते हैं फैनेटिक के रफी बेस्ट है किशुर बेस्ट है रता बेस्ट है आशा बेस्ट है यह पूरी बहज है बेस्ट होने की खास तोर पर अब ज गर्श्ट के फैंस में जबकि अगर हम पढ़ें दोनों के बारे में जो जानते थे उनने को ख्रशार की अधर सक्यार के autism और बड़ा अच्छा एक आत्मी संबंध भी था भी अस से जुड़ हो ऑप है तो आप कैया से देख नई Hiivas Merci पूरा एकिंस Cao?, चैस सवाल है कि इस संद्रम इसका ठोड़ा से एलबोरेटिडान से है सबसे बड़ी बाथ यहां किया कि एक संघीट शानकार के तौर एक संघीट के फॉछ और पर पर यह सुनेर मतल श्णार पर मैंने इस बहस पतंदी नहीं करता कि हम यह बताएं कि क्योंकि मेरा है, यमने ऩर्वाज क्टा है तो इसलिए 1 सर्वेष्ट परकाज रीकिशा रेषिट है और तुम्हारा फेवडियर इसलिए को तुम्हारा च्ởे नहीं सेवास हूए इसलिए बस आप पी अपने हाथ से स quests कर सें कविता के साथ भी होता है और रफी साहब के भी कुछ ऐसे पॉइंस हैं कि जहां पर मैं उनसे मुतासिर नहीं होता हूं जैसे उनके जो बहुत लाउड टोन की गाने हैं टीन कनस्तर पीट पीट कर लब मैरिज में गा रहे हैं या हमको तुम पर प्यार आया जब जब फूल खिले में या या जमला पगला दिवाना प्रतिक उनको जाने की जरूवत ही नहीं है लेकि जुकि वह पॉपुलर जॉनर है सिनेमा में गा रहे हैं उसका कॉंटेक्ट साइंक है फिल्म के करेक्टर की दिमांड तुनको गाना भी हो लेकिर रफी साहब इसके लिए नहीं आद रखे ज तो रफी साहब या किशोर कुमार का जगड़ा खड़ा करना या यह बना वो करना वो तो मुझे लगता है कि कुछ मीडिया काम होता है कुछ पॉपुलिस टाइप के लोग जिनको अपने चैनल को सब्स्क्राइबर और उतके लाइक और यूज बढ़ाने हो करते हैं मैंसे दोड़ार तो आप इससे भर लुट्व से महरूम रहें यह यह बने यहां किशोर कुमार को मार फिल्म में अपना गाना गाते था है कि शौर कुमार प्र प्लिमार पर उनको उनको अपना गाना गाते हैं कि तूमा इंद्धिर में सबलनी जय बनता एसी टी कि उतक बहता है कि लगाता जी आमद के बाद उनने छोड़ दिया था नहीं मेरे गाने लगाने लगाई नहीं तो सुरया को कभी लगाई नहीं प्लेबैक नहीं दिया शम्षाप अपने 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 नंसे गाते थे सेगल खेगल ते लेकिन जब रागिनी फिल्म बन रहे थी और उस कि यह चलन कि शोर के अंपास नहीं है यह शास्त्रीता कामगन तो फिक जमीन है और शिकाइत होटी बियर की तो अश्शो कुमार कहते है कि काम में हातर काहण हं रहा सकता मैं जो यहे तुप जो कहरें हैं करो और कि— Norman मैं कि अधिस हाग की आवास फिट की जाती है वो गाते प्लेबाग दिते हैं उदारता से फ्री काड़ते हैं फिल्में फिल्माय जाता है यह बताने के लिए कि रफी की जो हैसियत है वह है यहां कि शोर कुमार के लिए लगा कि यह इस चलन्त काम नहीं करेंगे, तो वहां पर रफी सहाब बुलाए जाते हैं. यहां कि शोर दा को उससे कोई इतराज में नहीं होता, इतराज होना भी नहीं होता. इतराज मेरे साथ ही का वो गाना याद करी है, नफरत की दुनिया को छोड़ के, प्यार की दुनिया में खुश रहना, तो आप यह बताओ, आप यह बताओ, कि यह रफी सहाब की इतर को इस्टाबिश करने के लिए काफी है, आगे बढ़िये, कर्ज फिल्म है, पूरा दौर किशोर कुमार का, लक्ष्मी प्यारे भी पूरे किशोर में हो चुके हैं, और ओम शांतियों ब्लागबस्टर है, लेकिन क्यों दर्दे दिल, दर्दे जिगर, फिर दिल में बसाया आपने, इन से गवाय जाता है, और पूरा विस्टन और्केस्ट्रेशन का मेटेलिक साउं अगर वो कमजोर पड़ गए थे, तो कहे को गवाया जा रहा था, हम किसी से कम नहीं, उसी दौर के फिल्म है, ये लड़का हाय अल्ला कैसा है दिवाना, या क्या हुआ तेरा वादा, तो आप ये कहनी ही सकते हैं, कि रफी साहाब वर्सर्स किशोर कुमार ये हो सकता है, कि किशोर कुमार की हिस्से में जादा गाने आये, कि रफी साहाब के बार रफी साहाब की भरपाई करने के लिए तमाम लोग आए, अन्वर उसमें एक नाम है, मुहमद अजीज उसमें एक नाम है, शबीर कुमार उसमें एक नाम है, बहुत बात में ये बात सुनू निगम पे तो अब आप ये बताईए कि किशोर कुमार की परंपरा में तो ऐसा नहीं किना गया लेकिन रफीज साथ के परंपरा में गरी चार पांच लोग एक गाना है मुहमद अजीज का गाया हुआ आखिर क्यों का एक अंधेरा लाग सितारे सुनगे तो लगता है कि रफीज साथ को आखिर की जा रही है कि रफी मुहमद रफी पैटरंट पर गाया जा वह अनवर का गाना जो है पसमें हम अपनी जान की खाये चले गए फिर भी हुए बाहर ना लाए चले लगता रफी साब तो अब आप यह बताओ और आप पेटियोटिक सॉंग में चले जाओ आप कोई ब बाउंदेर है भगवान का डर है गर घर है इस तरह के जो गाने मुहमद रफी का रहे हैं अपने दौर में गा रहे हैं तो बहुत बहुत से कहते हैं कि वह रोमांच पैदा करता है नौनिहाल का गाना तो नहरुजी के ड़त पे बना है मेरी आवाज सुनो प्यार का राज इसमें जो उसकी फद्रें थी एक ने ने लोगतांतिक देश की उसमें उस आइडिया को रफी की गाईकी ने उनकी शक्सियत ने बहुत मेहमत किया अच्छा एक चीज यतिन जी मुझे ये बताएं कि जैसे हमने भी बात की कि आइडिया उफ इंडिया को किस तरह से रफी लेकिन कोई एक इनसान की जल्दी जल्दी ऐसा नहीं मिलता जो उनकी बुराई करें कर दो कि खराब इंसान ते हर इंसान यह कहता है कि फरिश्टा सिफद आदमी थे और इतने खिससें उनके मिलते हैं कि मुफ्त में गाना गा दिया किसी के लिए कौई काम कर दिया परोक्क तो मुझे यह बताईए रफी जितने बड़े सिंगर रफी बने जो लेजेंडरी उनकी एक शक्सियत है कि अफसान भी शक्सियत उसमें क्या उनकी उनका खुलूस था उनकी जो निश्चलता थी इसका भी युगदान है आपको लगता है रफी यह तो एक बोनस चीज है अगर रफी की सिर्फ गाई की और सिर्फ उनकी जो परफॉर्मेंस है आर्ट उस पर ही बात कर ली जाए तो रफी को वो एक लेजेंडरी सिंगर बनाने के लिए काफी यह बहुत अच्छा सवाल है लेखिए दिक्कत इस सवाल के साथ यह है कि जैसे मैं अपनी तर्व से जबाब तो जो कि मैं इसके विरोज में भी बोलता रहता हूं कि जो चीज आपको पता नहीं है जो चीज आप सुनी-सुनाई बातों पर आप नहीं कह सकते हम लोग पाइब नहीं रहा कि हम लोग नफी साथ को देख बाते जो बाते हम जो धाना पनाते है वो जो अब तक लिखा जबकि उनके साथ रॉयल्टी का विवाद हो चुका है जबकि उनके साथ तो चार-पांच साल गाह नहीं रही है लेकिन एक बहुत भले सज्जन इंसान के तौर पर उनको याद करती है तो उससे एक इंप्रेशन गैदर होता है कि वो बहुत भले और अच्छे इंसान रहे यह सही बात है कि यह एक थेरी बनाई जा सकती है कि जो बहुत अच्छा दिल और जहनियत से बड़ा इंसान है जो बहुत शांदार है उसकी कला भी बहुत शांदार होती है यहोनी चाहिए लेकिन हम यह डावे से नहीं कह सकते कि जो लो बहुत बड़े कलाकार है कहीं और कि उनकी शक्सियत उसके पर्दे के बीचे क्या रही रफी साहब के बारे में ये कहानिया बहुत प्रसिद्ध हैं कि उन्होंने बहुत साधारन संगीर नंदेशकों के साथ भी गाया और उनके लिए जो है पैसे नहीं लिए तमाम सारे ऐसे उनके गाने हैं जो आप अगर याद क एक बात तक ऐसा बहुत सारे उधारन मुलते हैं तो ये तो सही है कि वो इत अच्छी शक्सियत के मालिक धे हुए उनके नमें किसी भी तरीके का वो नहीं था जिसी कहते हैं वाई से जो दिखाई पड़ता हो नउनकों च्यूणом कुछिता है मे आग लग दी नился किरीयत के लेकिन एक कलाकार के तौर मुझे लगता है कि बहुत वो प्यूर हार्टेट रहे होंगे सब सुर के लिए बिसमेलाखाण साब भी वही कहते हैं लता जी भी कहते हैं रफी साब का भी वही कहना है कि एक सचा सुर जो है बड़े बादत वाली चीजे बड़े मुश्कल से मिलता है तो पकड़ना पड़ता है और इसके लिए अपने रह्ता वरन रहता है की इस भूराइं ने करने का माद्ना है वो तो आपको बहुत जहनियर से बड़ा बढ़ने के होगा और यह लोग जो जो दोर के उपजह हो जोर में कर रहा है जिस दौर में गाने गा रहे हैं आप रफी सहाब की एक कह estratég की वो कहे रहे हैं है घ्याम से जाक और उसके बाद जा करके तिर वो गाना बढ़ता है पाउं पड़ो तोरे शाम, खयान साथ का में इसमें नॉन फिल्म एल्बम है, आप सुन लीगे तो भी खुश हो जाए। वो एल्बम भी ऐसा अलबम आया था कि उसमें एक तरफ वजले थी और तरफ बज़ते और फिर गालीब की विजलगार है तो यह एक सच्छी कलाकार की जहनियत का मामला है जैसे लता जी को पड़ित्मरे शर्मा और बोनी दांडरीकर ने टोका था कि आप क्या फिल्मी फिल्म करो है तहुत है पनी कर रहे हैं तो बापु के मरने लाना तयार करें लिए और तो यह वुझे लगता है कि सफलता तो मिली हुई है छेचे फिल्म फेर आवार्ट मिले हुए है हर दूसरी फिल्म के वो सबसे वड़े बाश्या है सस्ते गानों के भी वो बेजोड भी रहे हैं कि कोई गाना अपने आप में खड़ा है और खुद वो खड़े तो वो एक चीज है वो मुझे लगता है कि यह बहुर्टन एक शिफ्ट है उनके करियर में और इन सारे कलाकारों को देखते हुए यह भूलना ने चाहिए ओकि लोगों ने कितना संधर्ष कि किस तजीके से एक गाना पाया है एक एक गाने के लिए मेहनत कि यह कमपोजिशन बनाने वाले के पास बैठे हैं कितनी तस्वीर हैं ऐसी है कि हर्मोनियम लेके बैटे हैं नोशाथ सब्सक्राइब कोई चार लोग टूटे पढ़े हैं कर आज आपको किसी बड़े म्यूजिक गाने वाले बजाने वाले इस तरह कर कोई तस्वीर आपको जारी होके हुए सोशल मेडिया पर दिखाई पड़त जो भी काम्यावे मिली जो लोग प्यता मिली वह काम ही के दम पर मिली तीरे-धीर करके मिली याने वह वाइरल का दौर मीथा कि चोटी सी क्लिप जो है वाइरल हो गई आप प्रातोरात संसनी वंगे स्टार वंगे उनीस सो सटावन में आ रही है तुमसा नहीं बेखा से एक यह बात आपने बहुत अच्छी कही यह सवाल की भी रहा बन गई अगले 21 सदी में 2021 में या 22 में या 23 में 2030 में रफी साहब अज़ एकन उनकी आवाज की उनकी शक्सियत की उनके पूरे इस तहजीबी सर्माए की क्या एहमियत है हिंदुस्तान के लिए यह हमने सवाल सामाजिक सामाजिकता के नजरिये से जो हम जिस तरह से देखते हैं जो सांस देते क्रचाओ बसाओ उसमें रफी एक इंपॉर्ट पूरी शताबनी पिछाए हूं 40-45 साल का जो उनका काम है ठीक है कि 1980 में रफी सहाब बुजर जाते हैं लेकिन उनका प्रभाव आगे के दशक तक दो दशक तक कायम रहता है जब तमाम सारे लोग उनके स्टाइल में गाते हैं बहुत सारी लोग आ रहे हैं तो एक ये बात कि जब हम सनेमा मिजिक की बात करें थोड़ी सी मतलब ये एक थोड़ा सा सहकार का भावना लेकर के कम्यूनिटी स्टेप लेकर के बात करनी पड़ेगी कि एक जो कंपोजिट कल्चर का माम है सामासिक संस्कति का कि आप उसमें थोड़ा सा मांक्स उसके गीतकार को देना होगा और उसके डिरेक्टर को देना होगा जो फिल्म बना रहा है अब कोई गुल्षन न उजड़े अब वतन आजाद है क्या अब सहिर है जेदेओ है सुने लट है और मुहमाल रफी है ये चारों को लेके चलना पड़ेगा जब रफी सहब उनके लिए गा रहे हैं आपके शंकरज्यकिशन के लिए गा रहे हैं जब आप पीनियर के लिए गा लए साथ हांथ बढ़ाना एक अकेला ठक जायेगा बीकर बोड़ उथाना या मांग के साथ तुम्हारा मैंने मांग लिए संसाय क्या बात है यमन कल्यान इतना सुन्दर राग और क्या सुन्दर अवधी हिंदी पट्टी का गीद वुगा रहे हैं तो वहां पर आपको पूरे सब को ले करके चलना पूरेगा आपको रफी सहाब के साथ जितनी जरूरी नौशाद उसन किल पदायोनी है उतनी ही जरूरी मिल्जिक है उसमें गाना है फिर आने लगा मुझे फिर याद आने लगा मुझे प्यार का आलम इसमें उशा खन्ना जो है वो करती है आवाज देती है प्यार का आलम प्यार का आलम सिरुगाती है हर बार नए तरीके से प्यार का आलम करते हैं रफी सापगारे काना है तो व मों भी सुको सबसाथी दुखमें नकोई एब बताइए फिलसोफी नहीं है जिंदगी को आके पढ़ हाने का यह POLodի का साथ निभाता चला गया हर कर को दूएं में उडाता चला तोत फिक्र को दूएं में उडानेवाला गायक हैner और वो कह रहा है वो तरीके से बता रहा है वो है महबब जिन्दा रहती है वो चंगेज खां का गाना और लाल किला का गाना हम लोग बूल गए बाद करना आपको किसी गया कनूर हो और वो लगता नहीं जिल मेरा उजड़े दयार में अब बताइए वो बाहदुर्शास दफर अब बताइए वो लेकर क्या रहे है तो यह जो एक चीज है यह पूरा पैनोरमा जो है यह पूरा एक पूरा रंगपटल खड़ा हो रहा है उसमें रफी एक बहुत इंपोर्टेंट इंसान के तौर पर गायत के तौर पर और एक सांस्कृतिक उन्सान के तौर पर और उनके एंडेक पर हमके हर जश्बे को हर कैफियत को उनका गीत को इनको इसान यह जह सब पर लिए और आपको सब और्रतब्स में यह तो नहीं कह सकते कि सिर्फरा बाटल रफी के बादा संजर यह जहांने कि शुक्न यहे है कि अब्लीन को departure पाट कि रहे हैं और मेंनाग औरêuत कि कोई नग यह वो आजुकी कोई मुकाबला ने और फिर एक तरफ खाटी वह वाला मामला है नेल नर जहीं है तो मनवा माकसर कोई बैकरी है प्रेम का छुटी है पटाखा तो दव आप लताइए तो यह अवाज निकाली है क्या पूरा कहरवा हो सब चीजे कर रहे हैं तो यह बड़ा बड़ा जीनियस कलाकार ऐसा सोच सकता है और अपने समय से आगे देखने होला कला पूरा सकता है हर आगी के बसकी बार लोग वर्दन करते रहे जाते तो कॉपी आज भी देखे तर तमाम सारे टैलेंट हैंट कॉपीशन में लता मुकेश रफी यहीं लोग आए जाते यही किशोर कुमार यहीं दोहराए जाते कोई नया गाना ना उन और ही सवाल है यह मेरा मैं चाहता हूँ इस पर आप ठोड़ा ठहर कर जवाब दे रफी साब को उनीस सो सड़ सट में पदमृशी मिला उसके बाद एक बहुत बड़ा आर साभी दिया असी में रफी साब की डेथ हो गई रफी साब ने जो कॉंटिब्यूशन चुकि उनका क इतने बड़े हैं हम सब जानते है एक मांभ बहुत दिनों से रफी साब के चाहने वाले या जो लोग नहीं भी रफीश आप को एक से बतना बीफालो करें लेकिन उनकी एन्मियत से जो वाकिफ है वह कहते हैं कि रफीश आपको बाद करतने मिलना चाहिए लेकिन पदमृसर मांग को आप किस तरह से देखते हैं दूसरा भारत रत्न जैसा अवार्ड क्या यह जो बहुत बड़ी हस्तियां हैं जिनको इतना मान सम्मान प्यार और पॉप्लरटी मिली क्या भारत रत्न जैसा अवार्ड अगर उनको नहीं मिलता है तो यह किसी किसी चीज की आपको कमी मैं इस भारी सवाल का जवाब देदे के लिए बहुत हलका आती हूँ पहली बात तो यह कि शमा चाहते हूँ लेकिन जो मुझे समझ में आता है जो आपके सवाल का पूरी पैराफ्रेजिंग है उसमें मैं एक जीज यह कहना चाहूँगा कम से कम एक उसके तौर पर फैन के तौर पर रफी साथ के तौर पर कोई पुरस्खार दुनिया का किसी की कला को पूरी तरीके से उसके युगतान को समझने या उसको पारिभाशित करने के लिए मुकंबल नहीं होता है कि कला का जो सवप्न है जो विराठ को रचने का सुपन है वो पुरसकारों के मिलने चे अगर देश के मैक्सिमम नागरिकों द्वारा जाता तर नागरिकों द्वारा या आवाज उठ रही है कि भारत रत्म दिया जाए तो आप इस बज़ें कि वो दिलों में तो भारत रत की तरह सुछोबीत है यह कहीं नहीं सकते और यह जरूर है कि जदिन रफी साब को भात मिलेगा या मिले तो यह बहुत खुशी का दिन होगा और तमाम अरे लोग खुशियां मनाएंगे दिवाली मनाएंगे लेकिन मैं एक बात यह कहता हूं मान लीजे रफी सहाब और रफी सहाब की तरह कि इतने बड़े कलाकारें वो रहे गए हैं या उनको उनके समय में नही मानओ हैं तो मुझे लगता है कि वह ऐस ऐसी कोई ऐसी तरफ से जोड़ के इशनके सब्सक्राइद करतें उनकी जन्म शताब्ती के तार या मूझे लगता या वह कुछ ती यह pretmosiate गिए नोगे यहागे 54 में बेसान seldom 2064 और उनको नवाजे श्ताब्तीम आरेए सारकार चु अब तो आखों में घमे हस्ती के पर्दे पड़ गए अब कोई उसने मुझहसिन बे नखाब आया तो क्या तो आपको यह नहीं लगता है कि टाइमिंग का थोड़ा नहीं मुझे लगता है कि जैसे सन असी में किते हैं कि जैस्ञ बाधी में शसकूर्ण के डहींग सकता है शनक कि यह भिजुल कुर्ण के छिए को सारे अधाबर तंग से लुड़ा görchnु गया ऊवकली रेख यह ख़िए वी तो अजल टो आया यह जाता है अब है आप सोचिए बेगम अक्तर साहिबा कि डिथ हो गई है उसके बाद उनको मनव परान उनके शिश्चों ने जब अपील की है तो उनको पदमिश्री मिला तो पदमिश्री पदमिश्री पदमिशन देशा दिया लिए कि टाइमिंग का एक महत्व है किसी चीज में अल्रेडी ताखीर हो गई है तो हमें लगता है कि यह तो एक उमीद अच्छी बात है हमें हमें येखीन है कि रफी साहब को एक मिल जाएगा आप भी जानते हों कि जो उनका मरतबा है जैसे आपने कहा कि जिस तरह से वह लोगों क चताब्डी आने से पहले ही भारत जैसे पुरुसतार से नवाजा जाए इसलिए भारत की सामासिक संस्क्तिक बहुत बढ़े पतीख है वह व्यक्ति है जो तुह हिंदू बनेगा ना मुसल्मान बनेगा इंसान की आउलाद है इंसान बनेगा नसरत जो सिखाए है तो धरम त है वो कहने वाले हैं सुथ के सबसाथी दुख में ना कोई वो फिलसोफी कर रहे हैं वो भारत को इत्ता के सुथ में बना रहे हैं और अपने जीवन से कोई ऐसा प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं जैसे उनके प्रशन को कमतरा का जाए तो मुझे लगता है कि और यह सबसे बड प्रती बिच जाने वाजे अगर ऐसी भावनाव से प्रेडित है तो रशी साब को जरूर जन्नत में खुशे मिल रही होगी उनको लगता होगा कि चलो मैंने जो जो जोनका दाना है भारो फूल बरसाओ मेरा महभूब आया है तो जो फूल बरसा के करे हैं हम लोग पर प्या मुझे सारे गाले सोचा सब्सक्राइब सब्सक्राइब म обяз shipped कि ने जोड़े हैं कर लेता है जाते जाते अब यूल जो अगो को बज़ाना चाहिए जिल की आवाज भीसुन मेरे फासानी पेना उस में सुनना चाहिए आच्छे लेना एक जुल्फों में सितारे बर लेना उसमें सुनना चाहिए ज़तरीकर शाप में भाताव चला गय Sparget उसमें सुनना चाहिए तो हिंदू बनेगा नहुसल्मान बनेगा उसमें आपको आपको लेकर भी पड़ सकते हैं कि आपको गाने बता जाते हैं मैं आपको बता रहा हूं वतन की राह में वतन के नौजवां सहीद हो बड़ी देर भाही नंदलाला सुके सबसाथी यह क्या हैं हिंद पर वो कहां है क्या से क्या हो गया बे वफ़ा तेरे प्यार में मेरी कहानी भूनने वाले तेरे यहां आवाद रहे आज पुरानी राहों से कोई मुझे आवाज मद है कोई सागर दिल को बैलाता नहीं curiosumaktar जिसमें आपके साथ आशा-जी और सऀंशाथ बेगम भी महजूद हैं इन गानों को सुनिये और बहुत सारे गाने आपको मिल जाएंगे इतने सारे गाने आपको याद दिलाओं एक कुछ ऐसे गाने मैंने नोट करते हैं जो बहुत ही सॉफ्ट टोन जिगाने हैं जिसमें स्थारंगी तबला यह सब बहुत हलके धंते इस्तमाल हुआ है तुम चली जाओगी परचाईया रह जाएंगी कुछ ना कुछ रूस्त की रानाईया रह जाएंगी शगुन का शबनम का मैंने रखा है महबत अपने अफसाने का नाम यह ज मौत भी आ गई तो टल जाएगी उनर मिलन सी अर्जुन का म्यूजिक आप देखिए क्या स्विलन से गा रहे हैं जाने क्या जूंटी रहती है आप मुझ में राह के ध्वेर में शुला है नचंगारी है तो मुझे लगता है कि यह सब रफी सहाब है और पहुत बाद तक आत आते आते आप दफली वाले डफली बजा सुनिये यह गोटे दार लहंगा सुनिये और उनका वो सब भी सुनिये जो बहुत शमी कपूर मार का गाना है इस रंग बदलती दुनिया में इमान की कीमत कुछ नहीं निकलाना करो तुम सच तच कर तो यह सब सुनिये सुमन कल्या पुरान है इसका दूसरा पार्ट भी हम करेंगे बहुत जल्दी और जदीन जी आपका बहुत शुक्रिया दिल से शुक्रिया कि यहां आए और देखें मैं मुझे खास बात क्या लगी जदीन के साथ जो हमेशा लगती है कि इन्होंने इतना पढ़ाय इतनी किताबें इनकी साथ तो उतनी संजीदगी से यतीनर जी ने इस काम को लिया और हमारे चैनल पर आए बहुत शुक्रिया आपका और हम उम्मीद करते हैं कि अलग-अलग सेग्मेंट के लिए हम आपको बुलाते रहेंगे और आपका प्यार हमें मिलता रहेगा और बहुत धन्यवादी मांश आपका काम हमेशा से बहुत सुंदर लगता है खुब मेहनस से करते हैं कुब दिल लगा के करते हैं इसलिए आपके सब्सक्राइबर से लाइक करने वाले हैं मैं आपके इस चैनल से और आज़े मुहमद रफी के पुरिपिति पर यही अपील करूंगा कि उनको जादा से जा अपिखे जा करते हैं कर दो डूदा तो पिछे जा करेंगे और तुमाम उस परमपरा को जाना चाहिए अचए अच्ब बहुत प्रम निर्मान हो रहा था तो भारत में फो रहा था जब भारत की मैपिंग और एक वह स्प últ शाल बाद हम लोग बहुत प्यार से बहुत शिदर से बहुत खुलू से आप करते हैं। बहुत धन्यवाद है। बहुत रुप्रिया आप सब का।